शहर में सुव्यवस्थित विकास हो, कॉलोनी में निवास करने वालों को बाद में किसी तरह की परेशानी न हो, इसे लेकर इंदौर कलेक्टर ने एक नई पहल प्रारंभ की है। कॉलोनी सेल द्वारा दी जाने वाली अनुमति के प्रत्येक प्रोजेक्ट की वह स्वयं मॉनिटरिंग कर रहे हैं। गुरुवार को 15 प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन दिया गया, जिसमें से 3 प्रोजेक्ट को मानक पूरे न करने पर फिलहाल रोक दिया गया है। देखिए एक खास रिपोर्ट।
शहर में कॉलोनी तो कई विकसित हो जाती है, लेकिन सुविधाओं के नाम पर प्लॉट धारक खुद को ठगा सा महसूस करते हैं। कई कॉलोनीज में बिजली की समस्या तो कहीं पर सड़क निर्माण अधूरा रहता है, वहीं किसी कॉलोनी में ड्रेनेज लाइन ही नहीं होती। ऐसे में कॉलोनी विकसित होने के बाद भी वहां रहने वालों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसी को ध्यान में रखते हुए कलेक्टर आशीष सिंह ने कॉलोनी सेल के द्वारा जारी किए जाने वाली अनुमति की मॉनिटरिंग प्रारंभ कर दी है। अब प्रत्येक पखवाड़े में 10 से 15 प्रोजेक्ट्स का प्रेजेंटेशन देखा जाता है। प्रेजेंटेशन में बुनियादी सुविधाओं के साथ कॉलोनाइजर क्या विकास कार्य कर रहा है, इसे बारीकी से देखा जाता है। गुरुवार को भी 15 प्रोजेक्ट के प्रेजेंटेशन दिए गए, जिनमें अधिकतर प्रोजेक्ट्स को मंजूरी प्रदान की गई। कलेक्टर आशीष सिंह के अनुसार कॉलोनी में बुनियादी सुविधाओं के साथ पर्यावरण की दृष्टि से एसटीपी प्लांट, हरियाली और ड्रेनेज लाइन अनिवार्य बिंदु है, ताकि बाद में रहवासियों को परेशानी न हो।
देखिए, कॉलोनी विकास की अनुमति और कॉलोनी की पूर्णता से संबंधित जो कार्य हैं, हमने एक नया सिस्टम शुरू करके उसमें हम लोग प्रेजेंटेशन लेते हैं, पूरी समिति बैठती है और सभी जो कॉलोनाइजर्स हैं वो आके अपनी कॉलोनी का प्रेजेंटेशन करते हैं। आज लगभग पंद्रह प्रस्ताव ऐसे रखे गए थे, सात अनुज्ञा के थे, विकास अनुज्ञा के और आठ पूर्णता के। अधिकांश इसमें पास कर दिए गए हैं, दो या तीन में कुछ जो तकनीकी खामियां हैं उनको केवल वो किया गया है, होल्ड किया गया है, उसको भी आगामी दो तीन दिनों में क्लियर किया जाएगा। हमारी मंशा पूरी तरीके से क्लियर है कि कॉलोनी का विकास इस तरीके से होना चाहिए कि बाद में रहवासियों की तरफ से कोई भी समस्या भी ना आए और हमारे पास शिकायत ना आए। इसके अलावा जो इन्वायरमेंट से संबंधित चीज़ें हैं, चाहे वो वाटर कंजर्वेशन की बात हो या एसटीपी की बात हो, उन पे भी ध्यान दिया जाए और आगे के लिए मेंटेनेंस से संबंधित चीज़ें जो हैं वो क्लियर रहें, जिस पे विशेष ध्यान दिया जाता है।
प्रेजेंटेशन के बाद तीन प्रोजेक्ट्स को रोका गया है। उनमें जो कमियां सामने आई है उसे दूर कर अगले प्रेजेंटेशन में शामिल किया जाएगा। Bureau report, MP news, Indore.